नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। जो अभ्यर्थी U K S U K S S C या यू के पी एस सी या लोअर P C S upper P C S की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए मैं एक सीरीज चला रहा हूं जिसके अंतर्गत हम प्रत्येक दिन सामान्य अध्ययन श्रृंखला में इतिहास के या भूगोल के, भारतीय संविधान से संबंधित, भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित या सामान्य विज्ञान से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। अब से मैं प्रत्येक दिन या हर दूसरे दिन, तीसरे दिन एक वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूंगा। इससे आप लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। प्रत्येक दिन आप लोग तीस प्रश्नों की तैयारी आराम से इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी शुरुआत मैं आज पहली वीडियो से कर रहा हूँ। इसमें हम आज इतिहास को देखेंगे। इतिहास से संबंधित, हड़प्पा सभ्यता से संबंधित प्रश्नों को इस वीडियो में हम हल करेंगे, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता के तीस प्रश्नों को मैं इस वीडियो में हल, हल करूंगा आपके सामने और उसकी व्याख्या भी हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूं। देखिए, हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित प्रश्नों को हम इस वीडियो में हल करेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न देखिए, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। इसके विकल्प देखिए, पहला अट्ठाईस सौ से दो हज़ार ईस्वी पूर्व, पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व या पैंतीस सौ ईस्वी पूर्व से अठारह सौ ईस्वी पूर्व या निश्चित नहीं हो सका है, ठीक है। देखिए, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है, यहाँ पर देखिए ये पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व तक, ठीक है। और इसकी व्याख्या हम देखते हैं। इसकी व्याख्या देखिए, रेडियो कार्बन सी फोर्टीन जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य तिथि पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व मानी गई है। सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की, महत्वपूर्ण पॉइंट। अगला पॉइंट, सिंधु सभ्यता को प्रागैतिहासिक या प्रीहिस्टोरिक अथवा कांस्य या ब्रॉन्ज युग में रखा जा सकता है, ठीक है। प्रागैति या प्रागैतिहासिक या कांस्य युग में रखा जा सकता है, ठीक, ठीक है, क्योंकि इसकी लिखित सामग्री तो प्राप्त हुई है लेकिन उस सामग्री को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। और चूंकि इस काल में कांस्य का प्रयोग होता था इसलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। अगला पॉइंट है, इस सभ्यता के मुख्य निवासी द्रविड़ एवं भूमध्य सागरी थे, ठीक है। तो इस सभ्यता के जो मुख्य निवासी थे वो द्रविड़ एवं भूमध्य सागरी थे, ठीक है। तो हमने इस प्रश्न को देखा और उसकी व्याख्या भी हमने देख ली। आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ऑप्शन है मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता और ग्रीक की सभ्यता। तो इस, तो इस, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ग्रीक की सभ्यता, ठीक है।
अब इसकी व्याख्या हम देखते हैं। देखिए, सिंधु घाटी की सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया एवं क्रीट सभ्यता की समकालीन थी। क्षेत्रफल की दृष्टि से यह भाग मिस, मिस्र, मेसोपोटामिया एवं क्रीट की अपेक्षा कहीं अधिक विस्तृत था। समकालीन विश्व की कोई अन्य सभ्यता सिंधु सभ्यता से विस्तृत नहीं थी। इसके सभी स्थलों से प्राप्त तत्वों में न केवल समता है, वर्ण एक रूपता भी है। सुमेरिया, मेसोपोटामिया में सैंधव जैसी सभ्यता के बर्तन, मुहरें तथा चूल्हे मिले हैं। मिस्र में मिले आभूषण और श्रृंगार प्रसाधन सैंधव आभूषणों तथा श्रृंगार प्रसाधनों जैसे ही हैं। क्रीट सभ्यता में प्राप्त चित्र भी सिंधु घाटी के चित्रों के समान ही हैं। इन प्रमाणों से स्पष्ट होता है कि सिंधु सभ्यता का सुमेरिया या मेसोपोटामिया, मिस्र तथा क्रीट सभ्यता सभ्यताओं से व्यापारिक संबंध था। ठीक है, तो ये इसकी व्याख्या है। देखिए, जो प्रश्न है हमारा, सिंधु घाटी की सभ्यता किसके समकालीन नहीं थी? वो ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी, जबकि जो अन्य विकल्प हैं, मिस्र की सभ्यता के समकालीन थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता के समकालीन थी, चीन की सभ्यता के समकालीन थी। और यहाँ इसकी व्याख्या दी गई है। इन सारी सभ्यताओं का अध्ययन करने पर पता चलता है कि इनमें जो इनके जो लक्षण हैं वो लगभग समान मिलते जुलते लक्षण इन सभी सभ्यताओं में पाए गए हैं। जैसे कि श्रृंगार प्रसाधन के जो तत्व हैं, आभूषण वगैरह इनमें समान पाए गए हैं, बर्तन इन सभ्यताओं में एक दूसरे से मिलते जुलते पाए गए हैं। इससे ये सिद्ध होता है कि इन सभ्यताओं के बीच में व्यापारिक संबंध था। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? ठीक, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? आपका ऑप्शन है पंजाब, दिल्ली और जम्मू कश्मीर, राजस्थान, बिहार, बंगाल और उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल। और अगला है पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। ठीक है, तो इसमें से जो सही विकल्प होगा वो होगा पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। ठीक है, देखिए पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक सिंधु घाटी की सभ्यता विस्तृत थी। ठीक है, अब इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या देखिए, व्याख्या सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरा स्थल दास्क नदी के किनारे स्थित सतका गैडोर या बलूचिस्तान जिसे बोलते हैं, पूर्वी पुरा स्थल हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर विथ इन ब्रैकेट जिला मेरठ उत्तर प्रदेश, उत्तरी पुरा स्थल चिनाब नदी के तट पर अखनूर के निकट मोड़ा जम्मू कश्मीर तथा दक्षिणी पुरा स्थल गोदावरी नदी के तट पर टाइमाबाद जिसे हम दाइमाबाद कहते हैं, जिला अहमदनगर महाराष्ट्र में पाए गए हैं। अगला पॉइंट है, सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता से प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों में केवल छह को ही बड़े नगर की संज्ञा दी गई है। ये है मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, और गणवारीवाला, धौलावीरा, राखीगढ़ी और कालीबंगन। ठीक है, अगला पॉइंट, स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल गुजरात में खोजे गए हैं। अगला पॉइंट, लोथल एवं सुरकोटदा सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था। अगला पॉइंट, जुते हुए खेत नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग के साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। हाँ, अगला पॉइंट देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? ठीक है, तो विकल्प है सुरकोटदा, बनवाली, मांडा और राखीगढ़ी। तो जो इसका सही विकल्प है वो है सुरकोटदा। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता में जो घोड़े के अवशेष हैं वो सुरकोटदा से मिले हैं। और इसका जो इसकी व्याख्या हम देखते हैं, सुरकोटदा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित एक महत्वपूर्ण हड़प्पी स्थल है। यहाँ से घोड़े के अस्थि अवशेष प्राप्त हुए हैं, परंतु सामान्यतः हड़प्पा संस्कृति में घोड़े के अस्तित्व को स्वीकार नहीं किया जाता है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं, देखिए, आमरी से बारहसिंहा का साक्ष्य मिला है। रोपड़ के एक कब्रिस्तान से मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को कुत्ते के दफनाए जाने का प्रमाण मिला है। सुरकोटदा से एंटीमनी की एक छड़ भी प्राप्त हुई है और सुरकोटदा की खोज वर्ष उन्नीस में जेपी जोशी ने की थी। तो इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट है, एक तो देखिए रोपड़ के कब्रिस्तान से मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को दफनाए जाने का प्रमाण मिला, ये रोपड़ के कब्रिस्तान से मिला है। इसके अलावा जो सुरकोटदा की जो खोज है वो उन्नीस सौ चौंसठ में जेपी जोशी ने की थी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखिए, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? ठीक है, ये एसएससी मैट में पूछे जा चुके हैं ये प्रश्न, उन्नीस सौ निन्यानवे और टू थाउजेंड टू में ये पूछा गया है। ठीक है, तो प्रश्न है सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो इसके विकल्प देखिए, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो इसका जो इसका सही विकल्प है वो है राजस्थान। ठीक है, अब इसकी व्याख्या देखते हैं हम। व्याख्या है, कालीबंगन राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन एवं ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ हड़प्पा सभ्यता के बहुत दिलचस्प और महत्वपूर्ण अवशेष मिले हैं। कालीबंगा एक छोटा नगर था। यहाँ एक दुर्ग मिला है। प्राचीन दृषद्वती और सरस्वती नदी घाटी वर्तमान में घग्गर नदी का क्षेत्र सैंधव सभ्यता से भी से भी प्राचीन कालीबंगा की सभ्यता पल्लवित और पुष्पित हुई। कालीबंगा चार हजार ईसा पूर्व से भी अधिक प्राचीन मानी जाती है। सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। किसने की थी? तो उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष ने कालीबंगन नामक स्थान की खोज की थी। बी के थापर व वी वी लाल ने उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर में यहाँ उत्खनन कार्य किया। ठीक है, तो कालीबंगन देखिए ये कालीबंगन राजस्थान में स्थित है। एक बात तो ये पॉइंट की बात है, इसकी खोज उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष ने की थी और वी के थापर व बी बी लाल ने उन्नीस सौ इकसठ व उनहत्तर में यहाँ उत्खनन कार्य करवाया था। ठीक है, एक महत्वपूर्ण पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो जुते हुए खेतों के साक्ष्य है वो भी कालीबंगन से ही प्राप्त हुए हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? ठीक है, हाँ, तो प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? देखिए एसएससी मैट में पूछा गया है 2000 में, 2002 में, नेट जेआरएफ 2016 में भी यह पूछा जा चुका है। तो इसका जो सही विकल्प है वो है सेल खड़ी, ठीक है। तो सेल खड़ी का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। हड़प्पा काल की मुहरें मुख्यतः वर्गाकार थी और सेल खड़ी की बनी होती थी। मुहरों में सर्वाधिक संख्या में एक श्रृंगी पशु की आकृति मिलती है। अगला पॉइंट, मोहनजोदड़ो से एक कांस्य निर्मित नर्तकी की मूर्ति मिली है। महत्वपूर्ण पॉइंट ये पूछा जाता है कि मोहनजोदड़ो से एक कांस्य निर्मित नर्तकी की मूर्ति मिली। अगला पॉइंट, सिंधु प्रदेश से भारी संख्या में आग में पकी मिट्टी की मूर्तिकाएं या जिसे हम टेराकोटा कहते हैं प्राप्त हुई है, ठीक है। सिंधु प्रदेश से भारी संख्या में आग में पकी मिट्टी की मूर्तिकाएं टेराकोटा प्राप्त हुई हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? ठीक है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? विकल्प है कांस्य युग, नवपाषाण युग, पूर्व पाषाण युग, लौह युग। तो जो इसका सही विकल्प है वो है कांस्य युग, ठीक है। अब इसका, इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या है, सिंधु सभ्यता को उसकी लिपि के ना पढ़े जा सकने के कारण आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत स्थान दिया गया है। यह पॉइंट मैंने पहले क्लियर किया है। तृतीय कांस्य काल की ताम्रपाषाणिक सभ्यता रेडियो कार्बन विश्लेषण के आधार पर 2500 ईसा पूर्व में विद्यमान मानी जाती है, किंतु यह सभ्यता अपने उत्कृष्ट काल में 2350 से 1750 ईसा पूर्व अर्थात 500 वर्ष तक रही, ठीक है। अपने उत्कृष्ट, वैसे तो इसके जो काल है वो तो काफ़ी लंबा है, लेकिन जो उत्कृष्ट काल है उसमें 2350 से 1750 तक ईसा पूर्व तक उत्कृष्ट अवस्था में रही, यानी अपने विकास की चरम सीमा में रही, ठीक है। तो, तो जो हड़प्पा सभ्यता था, थी वो कांस्य युगीन सभ्यता थी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? व्यापार, पशुपालन, शिकार या कृषि, ठीक है। तो जो इनका मुख्य व्यवसाय था वो था व्यापार, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय जो उनका रोजगार का साधन था वो व्यापार था, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। इस सभ्यता में किसानों और व्यापारियों का प्रभुत्व था, जिसके कारण इस सभ्यता को कृषि वाणिज्यिक सभ्यता के रूप में जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता में अनेक फसक अनेक फसलों की, ठीक है, आप फसल फसलों की खेती होती थी, जिसमें गेहूं और जौ प्रमुख थे। चावल का प्रयोग हड़प्पा काल में सीमित मात्रा में होता था। रंगपुर और लोथल से चावल के प्रमाण मिले हैं। हड़प्पा वासी मेसोपोटामिया में व्यापार करते थे। चांदी का प्रयोग भी भारत में प्रथम बार हड़प्पा वासियों द्वारा किया गया। कपास की खेती सर्वप्रथम हड़प्पा वासी द्वारा शुरू की गई। चेस या शतरंज की शुरुआत भी हड़प्पा वासियों द्वारा शुरू की गई। महत्वपूर्ण पॉइंट है कि चेस या जो शतरंज की शुरुआत है वो भी हड़प्पा वासियों द्वारा ही शुरू की गई थी। अंतिम पॉइंट है, कपास को यूनानी लोग सिंडन कहते थे, ठीक है। कपास की खेती भी सिंधु घाटी सभ्यता से प्रारंभ हुई थी और हो सकता है इसका व्यापार यूनान यूनान के और भी इसका व्यापार किया जाता हो, तो यूनानी लोग इस कपास को सिंडन कहते थे। ठीक है, आगे अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, हाँ अगला प्रश्न देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, इसके विकल्प हैं ग्रामीण, शहरी, यायावर, खानाबदोश या जनजाति। तो इसका जो सही विकल्प है वो है शहरी। ठीक है, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। ठीक है, उसमें नगरीय सभ्यता के सारे गुण उसमें विद्यमान थे। ठीक है, तो हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। अब इसकी व्याख्या देखते हैं हम। हड़प्पा शहरी सभ्यता थी। भारत का प्रथम नगरीकरण हड़प्पा सभ्यता द्वारा शुरू किया गया। भारत में द्वितीय शहरीकरण गंगाधारी में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में हुआ। गंगाधारी नहीं, गंगा घाटी होना चाहिए। ठीक है, इसमें वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। यायावर या खानाबदोश व्यवस्था मानव के प्रारंभिक काल को दर्शाता है। शहर के शुरू होने के लिए प्रथम शर्त खेती में अतिरिक्त उपज होना अनिवार्य है। शहर उसे कहेंगे जहां पिचहत्तर प्रतिशत मानव जनसंख्या गैर कृषि कारण में संलग्न, गैर कृषि कार्य में संलग्न हो। ठीक है, तो शहर हम उसे कहेंगे जहां पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या गैर कृषि कार्य में संलग्न हो। अगला प्रश्न, अगले पॉइंट है, हड़प्पा अर्थव्यवस्था कृषि अधिशेष, पशुपालन, उन्नत हस्तशिल्प और समृद्ध आंतरिक तथा बाह्य व्यापार पर आधारित थी। ठीक है, तो ये इसकी व्याख्या है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? ठीक है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो इसके विकल्प है ईंट से, बांस से, पत्थर से, लकड़ी से। तो आप इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिंधु सभ्यता के घर ईंटों से बनाए जाते थे, क्योंकि वहाँ पर्याप्त मात्रा में ईंटों के अवशेष पाए गए हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। सिंधु घाटी के घर मुख्यतः ईंट से बनाए जाते थे। लकड़ी का भी प्रयोग घर बनाने के लिए किया जाता था। ईंट धूप में सुखाया हुआ आग के द्वारा पकाया हुआ प्रयोग में लाया जाता था। ईंटों का अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक था। ईंट का प्रयोग अनेक आकार, अनेक आकार या प्रकार से करते थे। अलंकृत ईंट का प्रयोग का प्रमाण कालीबंगन में मिला है। सिंधु घाटी की सभ्यता का सबसे पूर्वी सीमा मेरठ के हिंडन नदी, हिंडन नदी तट आलमगीरपुर में था। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ठीक है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? और विकल्प हैं मुद्राएं, कांसे के औजार, कपास और जौ। इसका जो सही विकल्प है वो है कपास। ठीक है, कपास के उत्पादन में हड़प्पावासी सर्वप्रथम थे। इसकी व्याख्या देखते हैं। कपास की खेती सर्वप्रथम हड़प्पावासियों द्वारा शुरू की गई। हड़प्पावासी कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। ठीक है, आगे चलते हैं।
अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? कौन था? निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? आपके विकल्प हैं sir John Marshall, R D Banerjee, A Cunningham या दयाराम साहनी। तो जो इसका सही विकल्प है वो है दयाराम साहनी। हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा ही की गई थी। इसकी व्याख्या देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज 1921 ईस्वी में 1921 ईस्वी सन में दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स द्वारा की गई, जिन्हें हम एम एस वत्स भी कहते हैं। हड़प्पा सभ्यता की खोज प्रथम स्थली हड़प्पा है, जो मांटगोमरी जिला के पंजाब या वर्तमान पाकिस्तान राज्य में अवस्थित है। ठीक है, तो सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल की खोज हुई थी, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में पंजाब प्रांत के मांटगोमरी जिले में स्थित है। और इसी जो सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल की खोज किए जाने के कारण इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता नाम दिया गया। ठीक है, सर जॉन मार्शल के निर्देशन में हड़प्पा सभ्यता का उत्खनन कार्य शुरू हुआ। ठीक है, जॉन मार्शल उस समय भारतीय पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष थे, तो उनके निर्देशन में यह कार्य संपन्न हुआ। बाद में दयाराम साहनी और एम एस वत्स के द्वारा और राखलदास बनर्जी के द्वारा यहाँ सैंधवकालीन स्थलों की खोज की गई। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर या बंदरगाह कौन सा था? विकल्प हैं कालीबंगन, लोथल, रोपड़ और मोहनजोदड़ो। तो सही विकल्प है लोथल। ठीक है, इसकी व्याख्या देखते हैं। लोथल हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता पत, का पत्तन नगर या बंदरगाह है, जिसका क्षेत्रफल 214 गुणा छत्तीस गुणा तीन दशमलव तीन मीटर है। देशपुर और सुरकोटदा बंदरगाह भी हड़प्पा सभ्यता के थे। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी स्थलीय क्षेत्रफल और जनसंख्या में थी। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, पैमानों की खोज। अगला प्रश्न है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई है? ठीक है, तो ये विकल्प हैं कालीबंगन, हड़प्पा, चहुदड़ी या लोथल। तो इसका सही विकल्प है लोथल। ठीक है, तो हड़प्पा के हड़प्पा सभ्यता के लोग पैमानों से परिचित थे। इसकी जो खोज कहाँ पर हुई है? आ, इसकी खोज हुई है जो माप तौल से और पैमाने से परिचित है, इसकी खोज हुई है लोथल में। इसकी व्याख्या देखते हैं। पैमाने की खोज से यह सिद्ध हो गया है कि हड़प्पावासी माप तौल माप तौल से परिचित थे। यह लोथल की खोज से प्रमाणित होता है। हड़प्पावासी सोलह से गुणिज का प्रयोग अधिक करते थे। रैखिक माप के जनक हड़प्पावासी थे, जो हाथ की माप माप इकाई थी। चन्हूदड़ो सिंध प्रांत में सिंधु नदी तट पर अवस्थित थी। यह नदी है, नहीं नहीं, ठीक है। चन्हूदड़ो से लिपस्टिक का प्रमाण मिला है। चन्हूदड़ो मनके और खिलौना उद्योग का महान केंद्र था, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? विकल्प हैं शिकारी, पुजारी, किसान, क्षत्रिय, विद्वान, योद्धा, व्यापारी, श्रमिक, ब्राह्मण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, राजा, पुरोहित, सैनिक और शूद्र। तो जो इसका सही विकल्प होगा वो होगा विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। हड़प्पा कालीन समाज विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक वर्गों में विभक्त था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? वो ये देखिए विकल्पों में हड़प्पा सभ्यता सबसे उपयुक्त नाम है, क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा स्थल की खोज हुई थी, ठीक है। वे इसकी व्याख्या देखिए, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम हड़प्पा सभ्यता माना गया है। इस सभ्यता के लिए साधारणतः तीन नामों का प्रयोग होता है, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से लक्षण सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? ठीक है, यहाँ कुछ लक्षण दिए गए हैं, तो इनमें से कौन से लक्षण हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता के का परिचय देते हैं? पहला है, उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। नंबर तीन है, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे। ठीक है, तो पहला पॉइंट है, विशाल महल और मंदिर तो उनके नहीं होते थे, वे देवियों और देवताओं की पूजा करते थे, ये सही है। और तीसरा, ये युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे, ये गलत है। ठीक है, तो इसका जो विकल्प होगा केवल दो। ठीक है, तो इसका कहाँ है इसमें, तो केवल दो सही है, तो ये देखो दो सही है। इसकी व्याख्या देखते हैं। देवी माता या मातृ देवी की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता का एक विशिष्ट लक्षण था। पुरातात्विक साक्ष्यों से प्राप्त मातृ देवी की मृण मूर्तियों से इस बात का ज्ञान होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो ये हुई थी 1921 में। देखिए, ठीक है, इसकी व्याख्या देखिए। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज 1921 ईस्वी में सन दयाराम में दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स द्वारा आ, किया गया। हड़प्पा सभ्यता की खोज प्रथम स्थली हड़प्पा है, जो मोंटगोमरी जिला के, जो पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी जिला वर्तमान पाकिस्तान में अवस्थित है। सर जॉन मार्शल के निर्देशन में हड़प्पा सभ्यता का में उत्खनन कार्य शुरू हुआ। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? ठीक है, कौन सी उक्ति सही है? उन्हें अश्वमेध की जानकारी थी, गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्हें पशुपति का सम्मान, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं थी। तो जो इसमें सही विकल्प है, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, क्योंकि पशुपति की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता से ही शुरू हुई, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाले देवता पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है। उनके चारों ओर हाथी, गैंडा और चीता और भैंसा विराजमान है, ठीक है। तो पशुपतिनाथ की मूर्ति सिंधु घाटी सभ्यता से मिली है, जो ये सिद्ध करता है कि उस समय पशुपति की पूजा होती थी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी उचित समतावादी, दास श्रमिक आधारित, वर्ण आधारित या जाति आधारित, ठीक है। तो उस समय दास श्रमिक, वर्ण और जाति उसमें इसका प्रचलन नहीं था, तो इसका सही विकल्प होगा उचित समतावादी, ठीक है। अब इसका व्याख्या देखते हैं। वैसे यह प्रश्न अभी विवाद का विषय बना हुआ है, फिर भी चूंकि हड़प्पावासी वाणिज्य की ओर अधिक आकर्षित थे, इसलिए ऐसा माना जाता है कि संभवतः हड़प्पा सभ्यता का शासन वणिक वर्ग के हाथ में था, मतलब कि व्यापारी वर्ग के हाथ में था, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। सिंध का नखलिस्तान या बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरा स्थल को कहा गया, ठीक है। तो सिंध का नखलिस्तान कहा जाता है मोहनजोदड़ो को, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग, मुर्दों का टीला तथा नखलिस्तान भी कहा जाता है, ठीक है। तो मुर्दों का टीला आपने सुना होगा, लेकिन एक नया प्रश्न है कि सिंध का नखलिस्तान किसे कहा जाता है? वो मोहनजोदड़ो को कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? वर्गाकार, आयताकार, त्रिभुजाकार या गोलाकार? इसका सही विकल्प है त्रिभुजाकार था, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। इसका फैलाव यानी सिंधु घाटी सभ्यता का फैलाव उत्तर में मांडा में रावी नदी के तट से लेकर दक्षिण में दैमाबाद महाराष्ट्र तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट के सुतका गेंडोर, पाक के सिंध प्रांत से लेकर उत्तर पूर्व में आलमगीरपुर में हिरण्य तक तथा मेरठ और कुरुक्षेत्र तक था। प्रारंभिक विस्तार जो प्राप्त था उसमें संपूर्ण क्षेत्र त्रिभुजाकार था। उत्तर में जम्मू के मांडा से लेकर दक्षिण में गुजरात के भो, भोगतरार तक और पश्चिम में अफगानिस्तान के सुतका गेंडोर से पूर्व में उत्तर प्रदेश के मेरठ तक था और इसका क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में था। इस तरह यह क्षेत्र आधुनिक पाकिस्तान से तो बड़ा है बड़ा है ही, प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया से भी बड़ा है, ठीक है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र था वह आधुनिक पाकिस्तान से भी बड़ा था और प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया की मेसोपोटामिया की जो सभ्यताएं थीं उनसे भी विशाल क्षेत्र पर यह सभ्यता विराजमान थी, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अच्छा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। देखिए सूची एक में है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल और कालीबंगा, नीचे है रावी, सिंधु, भोगवा और घग्गर, ठीक है। तो ऊपर स्थल है, नीचे नदियां हैं, तो कौन सा स्थल किस नदी के किनारे स्थित है या किस नदी से संबंधित है? देखिए हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे स्थित है, लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है और कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो इसका विकल्प ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार होना चाहिए। यहाँ देखिए कौन सा विकल्प है। देखिए पहला विकल्प है ए का एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, तो यही विकल्प सही होगा। ये देखिए, तो इसका इसकी व्याख्या देख लेते हैं हम। हड़प्पा रावी नदी के किनारे जबकि मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे पर अवस्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख स्थल लोथल है जो कि वर्तमान गुजरात में स्थित है। यह भगवा नदी के किनारे स्थित है। साबरमती नदी का प्राचीन नाम भोगवा है। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं तट पर स्थित है। ठीक है, तो जो कालीबंगा जो सिंधु घाटी सभ्यता का, का जो स्थल कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं तट पर स्थित है। ठीक है, तो कालीबंगा घग्गर नदी के बाएं तट पर स्थित है। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो विकल्प है लो रोपड़, लोथल, कालीबंगा और अणवाली या बनवाली है ये। तो इसका सही विकल्प है कालीबंगा। कालीबंगा से जुते हुए खेत का अवशेष मिले हैं। ठीक है, हल से जोते हुए खेत के अवशेष मिले हैं कालीबंगा से। इसकी व्याख्या है, कालीबंगन में हवन कुंड तथा बलि प्रथा, जुते हुए खेत, हल के साक्ष्य, अलंकृत ईंट और भूकंपन के प्रमाण मिले हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? ठीक है, सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? कालीबंगा, चनुदड़ो, मोहनजोदड़ो या बनवाली। ठीक है, जो इसका जो सही विकल्प है वो है कालीबंगा। ठीक है, तो सिंधु सभ्यता की जो ईंटों का, सिंधु सभ्यता के ईंटों का अलंकरण कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या, कालीबंगन में हवन कुंड, बलि प्रथा, जुते हुए खेत या हल्के साग से अलंकृत ईंट और भूकंपन के प्रमाण मिले हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो विकल्प है पंजाब, सिंध, गुजरात, उत्तर प्रदेश। तो इसमें ये सिंध में स्थित है जो कि वर्तमान पाकिस्तान में है। ठीक है, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में एक पुरातात्विक स्थल है। सिंधु घाटी सभ्यता के अनेकों अवशेष यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार पाया गया है, कहाँ पाया गया है? ये पाया गया है मोहनजोदड़ो में। ठीक है, इसकी व्याख्या है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त बृहत स्नानागार एक प्रमुख स्मारक है जिसके मध्य स्थित स्नान कुंड ग्यारह दशमलव चार आठ मीटर लंबा, सात दशमलव शून्य एक मीटर चौड़ा एवं दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के राम रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? सिंधु सभ्यता के किस सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य होना चाहिए, समतुल्य चित्रांकन मिलता है। तो इसके विकल्प जो है उसमें ये आद्य शिव वाला सही होना चाहिए, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में पशुपति की पूजा होती थी, तो उनकी जो मुद्रा में आद्य शिव का या पशुपति का चित्रांकन मिलता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। कुछ मोहरों पर एक आकृति जिसे पालती मारकर योगी की मुद्रा में बैठा दिखाया गया है और कभी-कभी जिसे जानवरों से घिरा दिखाया गया है, को आद्य शिव अर्थात हिंदू धर्म के प्रमुख देवताओं में से एक का आरंभिक रूप की संज्ञा दी गई है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो विकल्प है कालीबंगा, रोपड़, बनवाली, लोथल। तो इसका विकल्प है लोथल। ठीक है, तो लोथल जो कहाँ था? गुजरात में था। इसकी व्याख्या देखिए, इसकी व्याख्या थोड़ी लंबी है। लोथल प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है। लगभग 2400 ईसा पूर्व पुराना यह शहर भारत के राज्य गुजरात के भाल क्षेत्र में स्थित है। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन और ऐतिहासिक स्थल है। रूपनगर एक अति प्राचीन स्थल है। नगर का प्राचीन इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के सभ्यता तक जाता है। रूपनगर सतलज के दक्षिणी किनारे पर बसा है। सतलज नदी के दूसरी ओर शिवालिक के पहाड़ हैं। ठीक है, आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न, मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? आपके विकल्प हैं जीवितों का टीला, कंकालों का टीला, दासों का टीला या मृतकों का टीला। तो सही विकल्प है इसका मृतकों का टीला। ठीक है, इसका व्याख्या देखते हैं। मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग, मुर्दों का टीला या नकलिस्तान भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित तीस प्रश्नों को लिया है, उसकी व्याख्या भी हमने इसमें देखी। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके काम आएगा। आप इस वीडियो को अगर दो तीन बार देखेंगे तो ये तीस प्रश्न आपको कंठस्थ हो जाएंगे। इसके साथ में ही व्याख्या भी दी गई है, तो व्याख्या से भी दो तीन प्रश्न व्याख्या से भी बनते हैं। ठीक है, तो व्याख्या सहित इन प्रश्नों को आप दोहरा लीजिए। बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। अगले वीडियो में हम आ, किसी और शीर्षक पर या किसी और विषय पर प्रश्नों को हल करेंगे। ठीक है, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी को जारी रखिए, अपने जोश को बनाए रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।